शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें लिए सब्सक्राइब के लिए सब्सक्राइब प्रूलें कर दो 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 कि эконом कर दो दो झाल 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 कामनी ये क्या क्या तुम ने अरे ये दोनों तो माश्र के खास आदमी थे कर दे हैं कि सुईभ顏 कर दो कर दो कुमांडो विजे ए देश के दुश्मनों कान खोल का सुलो उस देश की सरहत को कोई छू नहीं सकता जिस देश की सरहत पे लहराता होती रंगा कि आप सकता के दुश्मनों का भाँ देश की सरहतो वाँ कि अभाँ और भाँ कि पाँ देश कि कमांडों वीजेट स्पिकिंग सर शरत पर कुछ गैर कानूनी काम हो रहा है मैंने हत्यारों से भरे दो ट्रक पकल लिये हैं अफिसर्स हमें कमांडों वीजे पर बहुत फक्र है चुट्टी पर होते हुए भी वो ड्यूटी नहीं भूला उसने यहां के मशूर मास्टर डीडी के हत्यारों से भरे हुए दो ट्रकों पर कब्जा कर लिया है कमांडों वीजे का जवाब नहीं है यह यह सब क्या है यह वह बीमारी है जो देश को खुकला कर देगी अगर वीजे बेटे तुम तो ड्यूटी से चुट्टी पर आयों पर यह सब तो लोगा का जब फर्ज ने पुकारा वहाँ ड्यूटी पर जब ड्यूटी खतम तब छुट्टी पर वाँ भई भाई वाँ बजे ना से तुझ जैसे सिपाही पर जिसकी हर सांस में देश का भविश्य जिन्दा है पिटे यह वो हस्ती है जिन्होंने देश की आजादी के आ रहे हैं वो ना आने पाए इसलिए यह इन नौजवानों को ट्रेनिंग दे रहें जो काम हम वर्दी पहन कर तो फर्ज अब अगर वर्दी के निवा रहे हैं पही अपने लिए तो सब जीते हैं लिकिन देश के लिए कौन जीता है देश का जावान सलाम सब सलाम ये कौन है ये बबलू मिला छुटा भाई दाव से इसे बुला लिया काम करने के लिए हम दोनों मा की खूब से हो करते चल सामान निकाल मा मा मैं तुम्हारा बेटा विजय हूँ मा जय हां मा मैं आ गया तो अपनी समा को छोड़ छोड़ कर क्यों चला जाता है तो अपनी समा के पास रहता क्यों नहीं मा मेरा पीटा तो पता नहीं मेरी मा का ये पागलपन खब्दूर होगा कमांडो विजय दिरंगे का रखवाला है मास्टर दीडी दिरंगे का दुश्मन सारी दुनिया को भारूत की ठेर पर बिठाकर मात की लोरी सुना रहे हम सबसे दाकत हो रहे हम सबसे बड़ा पावर है हम जाकर कैदो उस कमांडो विजय से शम्शान की आग बना देगे चिता की राग बना देगे उसके इस दिंदगी को रिलाक्स मास्टर रिलाक्स अगर सही वक्त पर सिपाही मर जाए तो वह अमर हो जाता है मास्टर पिश्मन की रिड की हड़ी तोड़ दीजिये ताकि वो जीता भी रहे हमारे सामने और आखरी सांस तक रिंग ता भी रहे हमारे सामने तुम काली टूपी लाल रुबाल को जानती नहीं कामने अगर इसी तरह से कमांडो विजे से हम शिकस खाते रहे तो काली टूपी को क्या जवाब देंगे हम मास्टर अब तुम कामनी का निशाना देख रहे हैं कमांडो विजे हैं मुझे मत मारो भीया रोक रुक बलना अरे अरे क्यों मार रहे है इसे इस तो चोड़ी कैसाबजी कई साल पहले मेरे छोटे भाई ने भी ऐसी चोड़ी की ती जिसके कारण मुझे अपना ख़र चोड़ना पड़ा अपनी माँ चोड़ने बड़ी को दिन मैं कभी नहीं पूल सकता जब मेरी माँ जिन्देगी और मौत के बीच दर्द से तड़ब रहे थी हमारे बस फुटी कोड़ी भी नहीं थी हम अपने तकदीर पर रो रहे दे तब मेरा छुटा भाई कुछ रुपए चुरा कर ख़र आया उन रुपें के साथ एग मानी ओडर फॉम था मैं उस मानी ओडर फॉम के अड़ेस पर उस लगके के खर पहुचा जब मैं घर लोटकर रहा है तो मेरी मां मार चुके थी मैं अपनी मां की चिता को आग लगा कर मुंबही से तारजिलिंग पहुचा जहां मैंने विजय की पहन शालू और उसकी मां को देखा विजय की सिवाब उन दोनों का इस दुनिया में कोई भी नहीं था मुझ पर अचाजार रुपय दे कर जाने लगा कुसमा ने अपने विजय के बार में पूछा और मजबूरान मुझे बताना पाड़ा आज आने भाई इस दुनिया की भीड में तो कहा है आने लगा आने लगा आने लगा आने लगाई दीवा नमस्ता ना हो हर गमसे अंजाना हो чऌन गले मिल कर अला इर के इर के इर के लगा आ इर के यिह दिन लगाई प्रसे लिए इल्राव दूनिया में अकेला हो नम्हें है नदर हर दिल पे इठक्ताब क्वानदर है कि ये दर है अपना वो दर है अपना पीती जहां रात वो घर है अपना चाहे नया हो चाहे पुराना सीखा है सब को अपना बनाना मैं तो बसी ना जानो बाप पुन्ने को ना मानो देखो जो शिकार दिल धड़के आप आप बसी ना बसी ना लाइव कोई यह कॉई है कोई है कोई आरी कोई भारी पतली बंधुख तल्वार प्यारे निले भीले को बारे पेड़ा पार करो प्यारे तोपी से धोपी पल में घुमा दू पूंदी पे जिससे को चाहे न चाह दू इसको पसाया उसको निकाला उसको गिराया इसको सम्हाला लाने वाला लाता है खाने वाला खाता है यही है तमाशे किसमत के अब बापरे इतने सारे बटवे मार दिये अरे कट्रिंग की विद्या है प्यारे यह मैं हर याली हो तो हर रोज दिवाली है लगता है बंबई वालों की जेब में बहुत पैसे आ गए बस हमारे जैसे चाहिए निकालने के लिए मुंबई बिड़ो आज के नंबर वन पे क्या मतलब तमाय के अंदर पूरी दुनिया में मुंबई नंबर वन पे लफ्टे जगड़े में नंबर वन पे और काम बजाने सचाहिए सचाहिए बाइ मुंबई हरमायदान में नंबर वन है तो यह काम करते हैं आज अगर बंबई के कोई नंबर वन होटेल में यह सारे पेस उड़ा देश के पेटे कभी सोचाहें जिन लोगों के जेवें काटी है आज राद उन लोगों के बीवी बच्चे खाना खाएंगे या भूके ही सो जाएंगे अरे बाबा अगर इस दुनिया में जीना है तो सिर्फ अपना सोचना सिर्फ अपना और आज के दौर में कौन किसकी जेव नहीं के दुनिया का हर आदमी अगर ऐसा ही सोचने लगे घ सुर्फ कराटने लगे तो दुन्यामि क्या वचेगा सब थम्रों जाएगा कुछ नहीं भचेंगा तु ये रास्ता छोड़ क्यों नहीं देता है इमानदारी का रास्ता इख्त्यार क्यों नहीं कर लेता है एबाबार रबूलालेमीन इन बटके बच्चों को नेक हिदायत दे और अखले सलीम यार कपको ओर्डर देला ये खाना क्यों नहीं आए लावी तक छुबे साले मेरे को खाने से बहले चाय की आदत है एक घंटा हो गया बोलके ये आसाम से आ रही है ये आगे तेरी चाय तो गरम पानी है अब ये पानी ये दूद्ध ये पत्पी शक्र ये सब चारो चीज़ को तूप में मिला और ले बन गई तेरी चाय मंगाई तो शक्र अलग पत्पी अलग दूद अलग पानी अलग मिला के पीो अपना जो बिर्यानी का अखी का अडरो दिए लिया-ख नमक अलग अलग तया किये लोग मिला के पीलो खालो.. बेटी, बार पोनी खाव बार तुक है गा रणी रणी से कंग रहो गृति यञिदा वे उसखें बटा लें इसे पीनिचे पूंट नहीं और भी नीचे ठिंडी उसके भी नीचे मैं बोलू क्या देख रहा है तूँ तट जब देखो तेरी निमाग में एकी बाद दूंते रहती है अभी अकल केंदे उसके कले में वो चमक तो बाहर देख बात है कि दी वो गया बेड़ा पाद चल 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 श्क्यूज में जी बंदे को किशन कनया कहते है योगुट डेम फ्लीज शाराफ ओ नाइस अच्छा है अच्छा है बहुद ब्लड़ी फूल जी मैडम कौनसा फूल गुलापका कमल का वो भी ता लगता हम किसी घटिया जगा पर आए लेट को अजी सुने तो बिना कुछ खाई पिए ऐसी ही चले जाएंगी गोटू है क्या हाल ब्रा रखका है कुछ लेते क्यों नहीं हो कमार के लड़किया है यार नमस्कूर आई ना हाथ मिलाई हादे लागे निकल गई अबे हाथ नह नजरे तो मिलाई इस हीरे की चेडिया तु पता लगा इसमें सफेरे का साफ है दो गंडी के लिए से भाड़े पर लाया हो चापना कमाल दखा यह जहर वाला साफ तो नहीं है ना अबेश साले सफेरे के साफ कभी जहर वाले होते हैं यह मंगर मूत रहों यह जडर लगता ह बाबा साप बजो साप आगया साप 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 मेरे जी कुरोना साप साप देख साप एकले हार यहार साप भी ढूर लेंगे साप साप घंग साप मिला क्या मिला साप अब नहीं वो अभी मिल जाएगा मैडम देखें मैं आभी साप को पकड़नेता हूं क्या हुआ क्या हुआ साप कहा है साप उदर गया किदर गया हुदर गया हाँ अरे सापवा रंग बदल रहा है काले से ब्राउन हो जाता है सब्सक्राइब प्राश्ट्रपती ने बुला कर अपने सापों के साथ एक लिले डूद पिला है समझे सब्सक्राइब सब्सक्राइब यह अपना सपेरा वाला नहीं, यह तो पीला वाला है अरे पीला निला करतुरूंगा सपेरे को समझ करना यह तो यह गोलता है यह को जंगली लगता है मुझे चले गया, चले गया और यह मैने पकड़ लिया यह अच्छा मैं चलू जी, ओके तांकि यू हब हो using then कै सालिष भी इन फंगुटी अंगुटी अंगुटी लाओ मिल गई और मुससे हो की में भास जी फंगुटी आउ ऑप साले अंगुटी आठेक सीड़ी ही में तैंग इ centralविक उनल गुर्च हर स 커ह और इसन्या चलिब हंरो तूने क्या समझा है मर जाऊंगा अरे मैं वो विलिन हूँ जो मरने के बाद भी आऊंगा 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 अरे ऐसी हुई बात तो मैं मैं आगया हुँ मेरी जान करकाओ मैं नफोर में गटिया लोग में बड़िए लोग मिलते हैं अब लिए जान की लगवा दीजिए मैं हीरो कराई है आपको क्या पता आपकी के लिए क्या करना पड़ा मेरी नोंटी आई थे एक सांप पील आई थे आपको पताए क्या मार कर गए आपकी अंगुठी आप समाल कर रखें आपको पता नहीं मेरे दोस्की क्या हलुत हुई है यह आपकी संगुठी के वज़े से देखेंगी उसे दोस्त अरे समाल कर दोस्त वक्र कहता है यह टिया नहीं जूड़ सकती है मैं कैसे चल रहा हूं भगवान नहीं जानता है बिलकुल इस देश की तरह भगवान के भरों से चल रहा हूं आओ ठोड़ा मुझे वहां तक देखा मैडम आप इसके बादन का कोई पाट काम का नहीं है तुन बढ़िया है और यह सब आपकी इस अंगुठी की वज़े से पूरा काम भाड़ी हो गया है हड्या जुठ नहीं सकती डॉक्टर नहीं बोले इस देखो आवाज आरे ना आखों का करेक्शन तूट गया है इस त्वेस्ट एरलाइंस हो गया है गड़े की पंडूलम की तरह यह चलती रहेगी ऐसे ही यह अब मैं भी पंडूलम हो गया अब मैं अब मैं उटने की कोईशस कीज़े आए अब मैं अब उठाया है वरना उटके नहीं था बंदा हड्ली ना गये तू जिंदी के से हार गया हार गया अचल अब आई यह ले जाए प्यर अब इतने बड़े हार के बाद इसकी कोई जरूरत जो बीद गया बीद गया मैं भीजीद गया यह बीजीद गया चल अच्छामेशा हम लोग चलते हैं सुनिये इस अंगुठी बोट बहुत बहुत चुपिया बेचारा कितना अच्छा अदमी है पेकार में अमने से घट्या समझा मुझे मेरी अंगुठी लोटाई कि वह तो है अरे अंगुटी जो अच्छारा हार का गया अरे मेरा हार ले गया वो कमांडो विजे ने उस तुफानी समंदर को एक ठेरा तलाब ब्रा दिया है ठाईक मोजा ने भी चतने तोड़ी है जो तो बाढ़िके मेट्र ऑफिसर हमें तोड़ेगा रिलाक्स मास्टर रिलाक्स मास्टर रिलाक्स मोजो से चत्टाने डूपती है यह नहीं यह तो मैं नहीं चानती लेकिन कमांडो विजे जरूर तुटेगा यह कौन है कमान जो विजे की कमजोरी है बड़े खुबस्वरत कमजोरी है यह यह पूल के साथ भवरा और भवरा वह इमान होता है इसका भी कोई इमान नहीं इसका मतलब सौदा असान मास्टर मेरा निशाना कभी खाली नहीं होता जाओ अगले वार के तैयारी कर रहा हूँ क्या कर दो जाओ आशों आशों इसका भी खाली तैयारी कि अवरा जाओ वारा जाओंछ साथ एब दो कर दो वारा जाओंग कौन तुम तुम यहां तुम से मिलना था चली आई इस तरह किर किसे प्यार अंधा तूफान होता है जी कहीं से भी आ सकता है हाँ कुछ बदले बदले से नजर आते हैं सरकार मेरे जैसे सीने पर कोई वार दिल पर है तलवार मेरे किसे ने इस तरह आते हुए देख लिया तो बच के आती हुँ तो आती क्यों हो रास की बात है जाती क्यों हो आना हुआ सुना है तुम माजी को लेकर शेहर जा रहे हो इलाज के लिए अब रिपार्मेंट से खबर मिली है कि अमेरिकास एक डॉक्टर आये हैं जुन्होंने बर्सों पुराने दिमागे मुरीज को ठेक किया है अच्छा शायद माठीक हो जाए चल्ड तुम लोग पाकेट बारते मारते लड़कियों के हार भी चुराने लगे लेकिन साब मैंने कोई चूरी अब मुझे ही कुछ करना पड़े था चल रख चल ऐसा साब शगल से तो आदमी चोर नहीं लगता है कि आप यह करते हैं और प्राश्चित करने में किसी की पुरी जिंदगी चली जाती है मैं एक मैने के लिए दुनिया बन की जेब काड़ूगा लेकिन आपकी जेब नी काड़ूगा चाप तुमने हमको खाने पीने वारा इस्पक्टर समय रखा है अरे मैं बहुत कड़क हूं अच्छे साब एक काम की दे और अपनी बीवी को पहना दीजे आप राज कुमारी ल कि अधिया विए माँ विए माँ क्या हुआ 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 है यहां कौन है तू मैं चंपकली तू आया था कल मस्तान गली खाने 16 साल की मौं फली आच्छा तो तू वहां के कली है अब तक ख्ली नहीं है ये और और ये चैनल था थाक सहता politics अधियों जो यहां तैसंас प्लमारे निंगाई आधी लिए कपड़े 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 उतार दिए अब तुम भी अपने कपड़े उतारो ना मुझे शर्म आती है क्यूं पहले तुम आखें बंद करो आउ जब तुम मैं हाना कहो खोलना नहीं नहीं खोलूगा खोलूं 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 नहीं आखें खोलूं अब खोलूं यह, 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 प्रिप्टो आरा यह दावरे अरे पारे, आरे आरे पखुड़ा इनको, अब में ने कपने, अरे में ने कपने एफ यानि शीज़ आपका बेटा विजे है यह आपका बेटा चो पर मुंबई सना गया था विजे मरा नहीं वो जिन्दा यह आपका बेटा विजे है विजे है यह विजे है माँ .. तुम्मारा बेटा हूँ विजय माँ.. इसे ने तुम्म से जुट कहा था.. जी आ नहीं आपका बेटा विजय है मा, मा, मैं को नहीं मा, यह तुमारी बेटी शालु है, अमारी शालु है मा मेरी बेटी मिस्टर विजे, एक बात का ख्याल रहे कि आपकी मा को कभी नहीं पता चलना चाहिए कि उनका बेटा विजे मर चुका है, नहीं तो उस सदमे से उनकी मौत हो सकती है डॉक्टर सब, वादा करता हूँ, मेरी सिंदेगी में चाहिए बड़े से बड़ा तुफान क्यों ना आ जाए मैं सिंदेगी का हर सहर पी लूँगा, लेकिन कभी इस मा को यह अहसास नहीं होने दूगा, कि मैं उसका बेटा नहीं इस लॉट्यों को जानते हो, अगर नहीं भी जानता हूँ, तो इतने सारे नोटों के ढहर में जाँगा, अरे यह लड़की, अरे साथ यह तो वही मुर्गी है, जिसने मुझे एक बार हीरे के अंडे दी थे, हीरे के, मैं कभी गलत पत्ते पर बाजी नहीं लगाता आगे North City सारे नोड़ों के लिए शहर की सारी लोणिया फैसे उठाने से पहले एक anyone अगर इस लड़की को उठाने में तुम कामयाब नहीं रहे तो तुमारी अर्थी में उठसक्ति और अगर काम्यापत होगे तो बक्षिस भी मिल सकता है तो मेरी बक्षिस तयार रखिए आज तक कोई बाजी नहीं हरी लड़की को इस पते पर ले जाना है सहाब समझ दीजिए कि चडिया चाल में फस कई है कि वाओ किया जगह है और वियुद्ध कितना रोमेंटिक नजारा है ना वहां देखो हाई शालू तो यूचीज अरे ये क्या कह रही है अप लग्टा आपने हमें पहचाना नहीं आपके होस्टल में आये थे आपके अंगोटी लोटाई थी आपके वरूल चॉल किया था तो कौनसा हार की हो आपको गलत सही होगी है साफिल लगा रही है आनूर तो हम आपको हार बार सकते हैं इन को देख़्े आपके जैकित है यह सगशल ने अज In-जोल धारिबी लॉचू किलिस किया मैंने तो वे पांच लाक रुपए हैं आप इसमें से अपनी हार की कीमत ले लीजे और आएंदा हम जैसे इजदार शरीफ लोगों पर ऐसा घटी अलजमत लगाईए मैं बोलता था ना कि प्यार बार के चकर कितना बुरा होता है अब बिल गए प्यार के सिला आपने मेरा हार नहीं नहीं मारी और आपकी तानगार के लिए पताऊ मेरम ऐसे से हार है नहीं ही इंदान दिये नहीं और क worry मैं ब्रीव के बंगर करता हूं लेकिन मुह बनने करता हूं अच्छा बोल दे आई शुर्या गाई शुष्पिता सेन ब्यूट्य कांटेज में जो उनके सरबसाइट पर रहाते न रामन का इनकी भेजिवी गिफ्त है जी अब बहुत हुचक है ये जी-जी अगर बार पर यही बात दोर आएंगे तो मैं नाराज हो जाओंगी आपसे आप तो पहले से हमसे नाराज हैं आप यही चाहते हैं ना तो ठीक है अरे शालू अरे हो जाना चालू बतन में जादू और इन चाल में शोखी अरे नजाकत अरे माशा आल्ला अरे माशा आल्ला उमर में मसी वल्ला वल्ला नजर में विजली वल्ला वल्ला और शरा रखे माशाला, माशाला जुकी जुकी पलको ने अपना बनाया जबते बरी हुँ मैं भी तेरी में है भुबा प्यार वाले बरीया में दिल में रटुबा माशाला, माशाला माशाला बतन में जादू बल्ला बल्ला चाल में शोखी बल्ला बल्ला ही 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 बतन में जादू बतन में जादू जादू अरे मैंने भी तो समझे है अब ये बसाने लोग कैसे हो जाते हैं प्यार में दिवाने तेरे मेरे त्यार की कवाही दे नजारे जागे जादे आखों में की कफने गुहारे तू जब से मिली तो पढ़ने लगी मौसम की कीमत जादू नजाकत माशा जादू वाव राजा यह पगला तक कितना अच्छा है बस अपना ही समझो यह लिए राजा इंसान सोचता क्या है और क्या हो जाता देखो ना मैंने तुम्हें कितना गलत समझा और तुम कितने अच्छे निकले मिपक्षवि मतलफिंसां कला प्लाइव और भी किसी निकले प्यार किया नहीं जाता है हम दिल दिया नहीं जाता है होग जाता है जू मैं अआरे लाको तुम्हारी बहुं में कैसा लगा कि मुझे बेखन बीचिरी में अजिन्दिकी तो मुझे मुझे अरे सुनो जद्किला छुड़की कहां जा रहे हो तुम्हारे लिए एक यूटिफुल सप्राइज लाने पक्का मैं दोव मिट में आता हूँ कहा है बाकी के पैसे चेडिया पिंद्वे में पन है और यह रही उसकी चारी और यह रहे तुम्हारे बाकी के पैसे ओके लुको अप्ड़के ने कमांडू वीजे की बेहन को अपने जाल में पूरी तरह से फंसा लिया है दरिवायर एक काम करो जल्द से जल्द वो कमांडो विजय की बेहन को लेकर यहां पहुंच जा ओके अपरेशन सक्सेसफल अब कमांडो विजय की सारे पर कच्छाएंगे और वो बोली भी हमारी बोलेगा चाल भी हमारी चलेगा अरे इतना है नहीं सरहत पार से हथियार बं बारूद मिलिटरी की गाड़ियों में हमारे लिए कमांडो विजय लेकर आएगा और यह मास्टर रोज थोड़ा थोड़ा इस हिंदुस्तान को परबाद करके करोड़ों रुपय कमाएगा और एक दिन पूरे हिंदुस्तान को खा हमारे मेरे ख्याल तो भारी बटवा मारा तुने अपे बटवा नहीं आज बहुत मोटी मुर्गी काटी है लगता है कोई बड़ा बकरा काटा है तुने हैं बकरा नहीं बकरी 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 आप में नेकलिस वाली तुने बाबाबा अब ने में आतल और बहुत है कि अच्छा में में दिक की विए है सटाना को अच्छा बाब करना है जोनेे जिलोगे तो इंदात फ्रोच वोगों यह वाल दूरी कर जान दूरा की डिशन दूरा बसे कि अच्छाए माझने बदीरत पर इंद तुम दीजा फिरा शाया एक दर्की की एक चीख सुनाई थी तो तो मेरी फिकर मत कर मुझे अपनी जान की परवा नहीं मगर वो जिन्दगी किस काम की जो किसी के काम ना है मेरी जिन्दगी काम आ गई मगर वो इन्सान जानवर होगा जिसने मासूम के साथ विश्वास गात किया बिठा ये तुझे मेरी आखरी नस्यत है दुनिया में जिन्दा रहने के लिए बड़े से बड़ा ताला तोड़ना मगर विश्वास का ताला मत तोड़ना ताला मत तोड़ना विश्वास का ताला मत तोड़ना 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 पर आप तोड़ना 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 जोड़ना अब आप मोज़ना मैं अपने किये वे हर पाप का प्राशर करने को तेयर हूँ पर यहार भी तुम ही ने चुराया था यह चीट तुम्हे अहार लोटा कर मेरा करता विश्वासकना चाहते हो चले जाओ यहां और फिर अपनी शूरत मत दिखाना तुम मेरी मुखबत दो किया मेरी नफरत के भी लायक नहीं हो चले जाओ यहां जासे कर दो कि ऐसी को आज तो कि अए एक तक बहुत है एक मामूल इसी लड़की को नहीं ला सके तो हमारी दुनिया में जीकर क्या करोगे इन्हें खतम करके हमारी प्रॉब्लम खतम नहीं होती कामेनी अब कमांडों विजय को इंडारिक नहीं डारेक्ट हमना करके खतम कर देना चाहिए झाहिए मास्टर टीडी तुझे मासुम बच्छों के वह खून की एक पून का हिसाब देना होगा आप कमांदो बच्छों मास्टर से तक्राएगा तो खाकोकर जमीन की धूल बन जाएगा तू ना जाने कितने शही चिता में जलकर राख हुए ना जाने कितने मिट्टी में दबकर खाक हुए तब जाकर इस मिट्टी से हम जैसे जवान तुझ जैसे घद्दारों को मिटाने वाली आग हुए कमांडो विजय मिटा कर रख दूँगा तेरी हस्ती को तिनकों की तरफ बिखेर कर रख दूँगा तेरी जिन्दगी को ए मास्टर मौत की हसली पचलने वालों को कफन से मत धमका माय तुझे माल लानूगा कमांडों विजये कर दूँगा हुआ है तो अधरों की सांसे छिनने वाले कि आज के बाद मैं तेरी सांस लेना मुश्किल करतूंगा यह समझना कि मुझे दैट करके तो चैन की सांस ले सकता है काली तूपी लाल रुमाज तुछे बरबाद कर देका तबाह कर देगा तुषे अ कौण है यह काली तूपी लाल रुमाज किसी का है अब आमने कर सब्सक्राइब कि प्रॉड़न कर ये राए तर्लबने में बच्छानाने कुछ कुछ देशे हमें बेस शाले मैं खुछ ये तूछुर। हाथ दे अभी ये बोज हलका करना है अरे छोड़ यार इन उंगलियों ने हमेशा पाकट का बोज सबाला है अपने देगाम नहीं होगा आज के बाद यही करना पड़ेगा समझे अरे शालू ने तिरों को दिल की चोट क्या दी तुने अपनी दुनिया बदल दी यार अरे जिस गए हाथ पाउं ठगए और यह उंगलिया है न चीक चीक है मेरे को बोल रही है मेरे को गुसना है किसी के पाकेट में गुसना है उसको बोला ठेर फिर अस्रावन मेने चल रहा है यह भाई तुने कैसे घाट की मौबत किये यार ऐसे मत बोल यह जितने काले धंदे मैं सब शालू की वज़े से वो मेरी जिन्दगी में एक नई रोष्णी बनकर आई है नई रोष्णी बनकर आई और अंद्र में डालके निकलके देख भाई तेरे बॉबत की चक्रवा मैं ऐसा फसा हूं जैसे मकडी की जाल में मक्की मगर मैं तो मक्खा बनकर फसा हूं चुब चल काम करते हैं राजा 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 सुबा का बूला कर शाम को करा जाए तो वह बूलाने कहलाता हूं कि अधाने कि आज़ें वालों के सीने में प्यारी भर्जू काली चोपी लार रुमाल मास्टर की गिरिफ्ताई से बहुत ही अपसच है मिलिटरी वालों ने मास्टर को कहां छुपा रखा है पता लगाना है अब तो कमांडव विजय को मुठी में करना है तुम्हारी चोड़ी पकड़ी गई सब जान गई हूं मैं क्या जान गई हो तुम सब कुछ मैं कमांडर विजय की बहन हूं कितनी बेखुफ नहीं चारों तरफ नजर रखती हूं क्या मतलब मतलब यह फास लिया ना विजय बहिया को क्या वक्ति हो तुम अरे जाती किदर हो गिरफ्तारी की पूरी प्रेजारी के साथ आई हूं कि रफ्तारी अरे तुम्हारा जूर्म सबूत के साथ मिला हमें जूर्म कौन सा जूर्म जूर्म है इश्क का और इसकी सजा मिलेगी ओम्रकेट क्यों मंजूर ना चला है चाने दे मुझे तेरे भाईया से कोई चक्करवकर नहीं है मेरा हम अच्छा तो यह लाव लेटर्स किसके है अब यह मेरा नहीं है नहीं है तो यह आपका हैंड़्ड पसेंट नहीं है और यह नहीं है यह यह कोना अब बस भी कर यह मेर् tota पास के साव मैं विभार जानती हो तुम्हारे अब भाईया के बारे में अच्छ यह थिरा भी ऑउफ्रेंड है तुम्हारे कोई नहीं है यह किसकी तस्वीर औरıllा है यह मेरा पीछा करते हुए यहां तक आप पहुचा अच्छा ही तो है कैसे कर लूँ जब तक तेरी शादी की गाड़ी आगे नहीं पड़ ली मेरी शादी को ग्रीन सिकनल कहा से मिलेगा अरे भाई इसकी शादी की बात हो रही है हाँ पर गे नो पकड़े के ना चाचा जी वह मोहिनी की शादी अपने विजे बया के साथ किस सोच में पड़ गए दिनो इससे बढ़िया लड़का तुम्हें कहा मिलेगा विटिया तुम्हें कमांडो विजे पसंद है ना जी देखा शर्मा गई अब जल्दी से रिष्टा पक्का कर डालो अरे ने ने तुम्हारे जगा यहाँ नहीं मेरे दिल में है मेरी आँखों में है आज उझे मेरा नसीब मिल गया जो चाहा था वो मिल गया मेरा इंतिजार फ़तम हुआ आज तुम्हारी आँखों में भी बल्ला क्या बात है लगता है कि जुकी हुई कयामत की रात है जानेमन ये रात फिर कभी नहीं आएगी इस रात के बाद तुम्हें उम्र भर सताओंगी कब तक मेरे आद्मियों की नजरों से बच्टे रहोगे तुम्हें इस देन उने पता चल गया कि मैं तहां हूँ तूपान की तरह वो आएंगे और फूखे शेर की तरह तुम पर सूप पढ़ेंगे किक दिमाख बनकर देश को खुकला करने वले ना पाक किड़े वर्दी को काली देता है वर्दी को काली देता है कि कौन है काली टोपिलाल रुमाल नहीं बताएगा नहीं बताएगा तो बोले काकी नहीं तुम्हें कितना भी मार करमांडो विजय तुद्धत जाएगा लेकिन मेरे जुबान से सिर्फ चींखे निकलेगी और गालिया निकलेगी तेरे लिए सिर्फ गाएगा कौन है ये काली तो भी लाल रुमाल कि अधिर को जेल से चुड़ारा हमारे लिए उतना ही जरूरी है इतना दुनिया के लिए सूरज का निकल लाएं अधिर आप लेनाइस चुस् awhile kach से दूस्री चौकी में शिफ्ट कर देते हैं चाहे वो लोग रोज मास्टर को एक दुन्या से दूसरी डुन्या में क्यों नष्ट करें पर हमें मास्टर को इसी भी ती만ब पर अपनी दुन्याığımız मोगा तुम आपकी बार मोगा के जूतों का आवाज तुम्हारे वास्ते गोल्ड के सिक्कों का हंखनाहट लेकर आया है क्या खबर लाए हो मोगा आज हम तुम्हारे वास्ते बहुत बड़ा न्यूस लेकर आया है ना लेसन सेन्टर से वेलापूर मिलेटरी केम्प की चौकी नमबर 47 के डिफेंस डिपार्टमेंट में एक फाइल आया है जिसमें इंडियन डिफेंस के टॉप सीक्रेट हैं मतलब इस देश में कितना मिलेटरी है इस देश का बार्डर का कौन सा चाकी कमज़र है कौन सा चाकी और स्टाउंग करने का है यह सब उसमें है अब अगर तुम लोग किसी भी तरह हमको वो फाइल देने को सकता है तो हम फॉरण बेंक में तुम लोगों को हंडर तॉजन करोर डॉलर्स देगा वन हंडर तॉजन करोर डॉलर्स येस टाइगरस अब हम मास्टर को भी चुडाएंगे और वो मिलिटरी कैंप से सीगर्ट वार से सुनों इंडियन आमी के सारे सीगर्ट कमांडो विजय ने जाओ विश्यू आल दे बेस्ट सुनो तुम लोग यही मेरा इंतजार करना हूं कौना तुम बोलो कौना तुम मैं मोलो कौना तुम मैं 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 देखे मैं भवी जी नमस्ते नमस्ते आप कमांडो विजय की धरम पत्नी है न जी जी अरे भाईयो यह अपने विजय की धरम पत्नी है जाओ जाओ तुम लोग जाओ आईये न आईये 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 सर जाए प्ली जाए उसली आईय विजय तुम यह कैसे आईये विजय विजय तुम यह जान को खत्रा है विजय मेरी जान को खत्रा आई विजय बाद तुम जा pearls दालेंगे विजय मुजे कुछ नहीं होगा होश में आउ नहीं विजय ठीज कि अग्जा नाम की टेरिस का पता तुमसे मालूं करके उन लोगों को नहीं बताया तो तुम नहीं तुम नहीं बढ़ा लेंगे विजये मैं तुम्हारे पहर पढ़ते हूं बता दो मुझे कहा है वो मास्टर मैंने का स्टॉप इट बैठ जाओ मैंने कहा ना बैठो देखो मुझे ऐसी धंकिया हमें बहुत आती रहती है कि 24 घंटे के अंदर मिलिटरी कैम उड़ा देंगे ये कर देंगे वो कर देंगे क्या इससे देश के जबान ड़ जाएंगे मुझे ये लोग देश के घददार हैं किया हमारी लाशे क्यों न बिज जाएं फून के समंदर क्यों न बह जाएं हमें अपना कर्तब बनिभाना है देश के तिरंगे को असमान पर लहराना है यह जिन्दगी देश के नम उस दिन कर दी जिस दिन यह वर्दी पहनी दी माँ बाप भाई बहन वीवी से भी बढ़कर एक कसम खाई भी और वो थी इस वर्दी पर खाई हुए कसम अंगर तुम्हें कुछ हो गया विजा यह क्या हूं नहीं चछरू में फस्टिट लेकर आता हूं को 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 है तुप है कंग अ मोहनी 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 तुम उपर क्या ता रहे थी मैं वो वो पर चॉइलेट चॉइलेट मोहनी भी यह कॉम्पीटर रूम है बहुत इंपॉर्टन्ट अंदर जना सक्त मना है जो टॉलेट वहाँ है मिस्टर विजय यह सर सुना है तुम्हारी मीसिस आई हुई है यह सर अरे मुहनी यह मेजर साब है नमस्ति जीती रहो बैटा जीती रहो यहां क्यासे आना हूं वो सर किसी ने फोन पर धंकी दी थी तो खबराकट चली आई अरे बैटा ऐसी फाल तुकी धंकियों से डरा नहीं करते अच्छा तु मैं चलते हूं ने ने मैं तुम्हें छोड़ देता हूं अच्छा सर ओके अरे कमांड विजे तो कामनी को साथ लिकी जा रहा है बीचा करो उसका रोको रोको गाड़ी रोको चलो रुक गया अरे हां हां अभी याद आया पिताजी का घर देगा तो उनकी याद आ गई होगी हां वो मैं पिताजी से मिल क्या हूं चौक से अच्छा तो आप जाईए ना मैं बाद में आती हूं अरे ऐसे कैसे घर तो मैं अपनी घर वाली के साथ ही जाओंगा चलो मैं भी चलता है नहीं नहीं वो क्या है अगर आप गए तो तो क्या होगा तो बातों में बहुत वक्ल जाएगा यह बत तो सही है उपर से यह ससूर से दमात का कम मिलना ही अच्छा होता है जाओ और अपने पिताजी से मेरे बारे में धेर सरी शिकायत करके आँए तुम्हारी आदाओं पे प्यार आता है ना जाने क्यों बार बार आता है अच्छा बाबा मैं चलती हूं अहां बेटे जल्दी जाओ उसके आने का टाइम हो गया होगा बाबा अपना ख्यार रखना हां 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 अरे बई ख्वाल है अभी तुम उधर गई तो इधर कैसे गड़ बहुत गड़ बहुत गड़ तुम डुबली गेड़ो तुम नकली ओ अरे वो गावालों सुनो अरे बहुत बड़ा दोका अरे गंगू क्यों शोल मचा रहा है अरे बेटे तु गई नहीं अभी तो यहीं क तो इधर कैसे गड़ बहुत गड़ बहुत गड़ रहे हैं अभी अभी यह उधर गई तो इधर कैसे बोला ओफो चल भागया से जा तू जाता हूं मैं जल्दी हग्या पीवकू कहीं का मैं तुम्हारी शादी पर नहीं आ सका वालू पड़ा तुम घर आई हूं तुम्हारे लिए यह चोटी सी बेंच ले लो तो मैं चलो हम बेटी जाओ कि शंबर चलो एक एक अप्टा हो जाए क्यों नहीं वान जू थ्री फोर वान जू थ्री फोर हम यहां ऐसे जवान तैयार कर रहे हैं जो टेररिज्म को खत गर सके और तुम मजाग कर रहे हो तो पिना जान पैचान कि तो मैं आश्रम में रखा आएंदा ऐसी हरकत की तो आश्रम से निकाल दूगा अब नमस्ते जी क्या हुआ दर्द है क्या बिटे दात में दर दो रहा है तुम बात करो मैं आता हूं क्या हुआ दर्द है क्या मार पड़ी यह थपड़ खाकर आ रहा हूं आवादे सुना जी तरुकू हाँ सुनी तो थी आचा वो तेको बड़ी चल कोई ने खुछ भी बोल इस जगा में एक अलगी मजा है अरे काय का मजा सदा है सला काय की सदा यहां रहना फ्री खाना फ्री पीना फ्री कपड़े फ्री सब कुछ फ्री हाँ अंदर खटबल फ्री मचर फ्री रोज एक थपड़ फ्री का जो माल है तेरे को कितनी थपड़ बड़ी अभी तक 12 थपड़ बड़ें और हमें आकर कितने दिन हुए यह 11 बारे दिन इसका मतलब रोज मैं थपड़ खा रहा तो मेरी पाकेट मारने की आदत नहीं जाती तल रात को नीन में एक की मैंने पाकेट मारें फिर मारते होकत उंगली का बैलेंस बिगड़ गया पकड़ा के सालोने मिलके मुझे मारा है फिर धोया यार फिर क्या पिछले पांच छे जो मारें थे वह पाकेटे देने पड़े इतना सब कुछ हो और मुझे खबर ही नहीं तो तो किस्तालो के ब्रवा पड़ा हुआ है आप जो देख रहा है उसके आप बोल रहा है तेरह जंजल बाजी छोड़ अटा भगा यार बगा के ले जाए शादी कर चार चे मेने की सजा हो जाएगी जेल में जाकर बैढ़ पाकेट ने मारेंगे आई लव यू इतना प्यार मत कर मुझ से क्यों नहीं करूं अगर कभी में तुम्हें नहीं मिली तो अगर तुम्हारे भाईया शराफत से नहीं माने तो उठाकर ले जाओंगा तुम्हें अच्छा मेरे भाईया मिलिटरी कमांडो है समझें तो हम भी एक सर फेरे आशिक हैं प्यार में सर कटा सकते हैं वगर प्यार का सर जुखा नहीं सकते यह हुई ना आशिक वाली बात इस्क में दिल देना आता है मैडम तो चांपी दे सकते हैं आशिक हो दैसा तिरे मेरे प्यार कल हो गए लाग तेरे मेरे प्यार कल हो गया एलान, जो भी जह कर ले तारा जहान तेरे मेरे प्यार कल हो गया एलान, जो भी जह कर ले तारा जहान जीने की हसरत है, मरने का इरदा है हम तुम न जुदा होगे, निरजान ये वादा है जीने का इरदा होगे, निरजान ये वादा है जीने का इरदा होगे, निरजान ये वादा होगे, निरजान ये वादा है जीने का इरदा होगे, निरजान ये वादा है तुझसे नजरे मिली, तुझसे दिल मिल गया, ये जमी हिल गई आसमा ही गया रुप पाएंगे अप्या मुथे मुश्किले, तिरे बाहों में है अग मरी मन दिले होने लगे खुआ भाम दोनों के जवार, होने लगे थोड़ा थोड़ा दिल बैमार जीने की हसरत है, मरने का इरादा है हम तुम ना जुदा होगे, मेरी जान में वारा है भाएंगे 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 मुझा मालूम है तुब वही शोर है ना जिसने कल किसी का हर चुरा था अर आज मेरे घर का सबसे किमती जवर चुराना चाहता है भाएंगे वो मेरा गुजरावा कल था आज मैं चुड़नी खामोश नीम के पेड़ पर शहत के छटे लग जाने से पेड़ मिठानी हो जाता लेकिन सर शालू का खाल अपने दिल से ऐसे निकाल दो जैसे कोई नास्तिक भगबान का नाम अपने दिल से निकाल देता है तेरा भी जवाब नहीं भाएंगे प्यार के तलाब में डुपकी मारता है लव के तुम पूल में डाई मारता है मंगर आज तो मजनू, रांजा, रोमियू, पराद, सारे तुछ में घुसवे अब लगा दिल पर पत्थर कोई चोट लगी क्या तुझा आ यार टिमाग मत खराब कर आज मैं वैसे ही अपसेट हूँ अपसेट हूँ और आपके जेब है वो नरम है, लेकिन कोई बात नहीं अपने पास इतने सारे नोट, यह पटवा, कहां से लाए तो यह सब कुछ अरे अपनी वह यादा जाती नहीं यार, चलते फिरते की मारती तस्विर भी है अगरे कौन है कमांडू पीचे यह तो यह तो क्यों भाई पुर्पाइचान का दुनी अरे अरे यारे, एक सोगी पतित देखे जा भाई साब भाई साब इस घर में घुजने की तुमारी हिम्मत कैसे वही ने आपका बटवा लोटाने आया था अच्छा इस घर में आने का बहुत अच्छा बहाना ढूना है तुमने है पहले मेरा पर्स चुड़ा है उसके बाद मुझे वापस देकर अपने पर इमांदारी का ठपा लगवाना चाहते हूं नहीं सर मैं जानना चाहतो यह तस्वीर आपके पास कहां से आई इसा तुमसे क्या मतलब है यह तस्वीर मेरी मा और मेरे बड़े भाई की है यह मेरी मा और मेरे भाई की तस्वीर है यह तुम्हारी मा और भाई की तस्वीर है जी मुनिप, मुनिप, माप, माप, यह म आपकी मा को कभी यह पता नहीं चलना चाहिए कि उनका बेटा विजे मर चुका है पर नहीं तो सन्वय से उनकी मोथ हो सकती है उनकी मौत हो صगती है भाहचा साब अपके आखों में आ सूँ इसका मतलब आप सबको जानते हैं प्लीज मुझे बताईए बटब आपको कहा से मिला यह मेरे दोस्तका है आपके दोस्तका मतलब मेरा भाहचा सर प्रश्ट मुझे बताई वो कहा मिलेंगे सर वो अभी इस दुनिया में नहीं है नहीं सर यह जूट है ऐसा नहीं हो सकता सर सर बोल दीजिए ऐसा नहीं हो सकता ऐसा ही हुआ है उनी को कॉंड डाल सकता है और मेरी माँ उनका भी ड्यान दो गया तो यहाँ गाल यहाँ प्रश्ट जी तुटाइब बेरे तो सब कुछ लोग चुका है क्या मैं अपनी माँ और अपनी पाइक की तस्वीर के लग सकता हूं नहीं नहीं, यह मैं किसी को नहीं दे सकता Sir, please नहीं, चल जाओ यह से मैं यह किसी को नहीं दे सकता किसी को नहीं दे सकता क्या यह सच मुछ तुम्हारी माँ है और यह तुम्हारा भाई जी इनके लावा मेरा सुन्या में कि और कोई नहीं है कि अब भाई साथ क्या मैं आपसे एक सवाल पूछाँ को पूछो क्या क्या सचोच मेरा भाई इस दुनिया में नहीं है कि अपना चेरा मुझे मात दिखादा जाव यहां से मैंने तुम्हार यह तस्विर तुम्हें दे दिये सब कुछ दे दिया अब तुम्हारा मेरे पास कुछ नहीं है तुम्हारा मेरा कोई रिष्टा नहीं है रिष्टा था इस तस्विर का वो भी तूट गया जाओ यहां से जाओ यहां से मैं किस मकाम पर हूं नहीं है खबर मुझे मुकद्दन ने मारा कैसा यह खंजर मुझे मन्जिल पर आके अपनी अजब हादसा हुआ मैं धरकन को भूल गया और मेरा दिल मुझे राजा रुक जाओ राजा राजा मुझे छोड़ के कहां जा रहे हो ऐसी कुछ बाते हैं जो मैं तुम्हें पता नहीं सकते ऐसी कौन सी बाते जो तो मुझे पता नहीं सकते शालू मेरी कुछ मजबूरियां हैं मुझे गलत मत समझने काई ने हमारे रिश्टे से साफ साफ इंकार किया है तो आपको क्या अधिकार है मेरे प्यार के बीजाने का क्या आपने भाबी से प्यार नहीं किया प्यार करके भाबी से शादी नहीं की कि अगराज मैं किसी से प्यार करती हूं उससे शादी करना चाहती हूं तो आप हमारे पीछ दीवार क्यों बन गए हैолько क्या दिकार है इससे अधिकार पुछ रही है पिता समान भाय इससे अधिकार पुछ रही है तो इसके Cute Meg अगर आज मेरा बेटा पिरापना विजह भी होता तो वो इतने फर्ज नहीं निभाता जितने इस बेटे ने निभाए है अपनी माँ के कोप को दर्द देकर जन्म लेते हैं लेकिन के तुम वो बेटा है जिसने मेरी कोप को दर्द नहीं दिया बल्कि मेरी सारी जिद्गी के दर्द दूर करती है इसने हमारे मास्टर जा मने अभी टिकेट विखरे लिया है अब हम चलेंगे क्यों भाई हमारे आश्रम का खाना और हवा पसंद नहीं आई क्या ने जिवार ने खाना यह पसंद दे हवा बेटी है लेकिन यहां का माहल जरा ठीक नहीं क्यों महल में महल में ऐसा कौन सा तुफान आ गया मास्टर जी ऐसा है यह तो महबत करने वाले हैं महबत करते रहेंगे कमांडो की बेहन से मगर कमांडो ने इनके मुँ में गरम गरम आलू दे दिया है अब आशिक का मुँ भी जल गया है दिल भी जल गया हम नहीं जलेंगे हम चलेंगे अरे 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 देखो बच्चों कामियाबी नाकामियाबी हार जीत ये तो धूब च्छाओं की तरह होती है अभी अगर सुबह है तो थोड़ी देर बाद रात भी होगी रात होगी तो फिर सुबह होगी इसलिए अंधेरों से मत घबराओ उजाले का इंतजार करो मैं तो कहता हूँ कि सोच विचार लो और मेरे साथ गांधी आश्रम चलो मैं तुम्हारे बहुत काम आ सकता हूँ सामने वाली पहाड़ी की पीछे लाश मिली है सर लाश बुरी तरह से सड़ चुकी है जखम का कोई ऐसा निशान है नहीं सर जाओ गोर से देखो अगर उसकी पीट पर ऐसा निशान है तो वह मुझरिम है दुश्मन देश की जासूस है वो क्यों ऐसी नजरों से क्या देख रहे हूं मॉडन ड्रेस है मॉडन आज जरह अलग नजरों से देखो न उसी नजर से तो देख रहा हूं मगर चारों तरब आइनों का साया दिखाई देता है समंदर के पास है फिर भी बंदा प्यासा दिखाई देता है समझ न सकोगे तुम हमारे दिल की आपको और जब समझोगे तो भूल जाओगे अपने आपको मुझे कुछ याद नहीं है कुछ याद नहीं है यह क्या कर रहे तो अब मेरे साथ चलिए मैं खुद आपको अपनी पद्नी की पीट दिखाने को तैयार हूं विजे सॉरी सर मेरे पद्नी आपकी बेटी समाना है और अगर बाप बेटी की पीट देख ले तो कोई पाप नहीं है सुर्ण बिल्सें की बापकी अपकी वादेख देख लेके तो कापकी पादेख की छाम गादेख दो बादेख देख दो गहादेख दो गई बादेख पार नहीं है आशा को ज़िए!!! मुझे यह क्यों बन किया? मुझे क्यों बन किया?! मुझे यह क्यों बन किया?! कामिनी कामिनी तु हो तु जिन्दा है हाँ मैं जिन्दा हूं कॉलेज में मैं हेरोईल लेटी थी चरस पीती थी आज भी पीती हूं ना डैडी से तुम मेरी शिकायत करती ना डैडी मुझे पर गुसा करते और ना ही मैं यहां होती मेरी प्यारी सी बेहना मेरी बर्बादी का कारण तुम हो तुम्हारे ही कारण मैंने घर छोड़ा था हाई कामनी कर दो कि अध्यार की तलाश थे जिनदा या मुर्दा अमारे दुनिया का बहुत खतरनाक आदमी थाए और तुमने उसे मार रादा लाँ मतलब तुम्हार इसे भी ज्यादा काध ञेकर खतरनाक हो हैक और अजसीं है इसानों के दुनिया में तुम्हारे लिए कोई जगा नहीं लेकिन हमारी दुनिया तुम्हारे लिए बहुत जगा है Are उसके बाद यही मेरी दुनिया बन गई और अब मैं तेरे पती कमांडो विजय के पास उसकी पत्नी बनकर जाओंगी और वो तमाम मिलिटरी सीक्रेट्स हासल करोंगी जो हमारा मिशन है कामिनी कामिनी नहीं शाजाब बर्भान के लिए इसा मत करना कामिनी एसा मत करना लोना जी मुईनी मुईनी अरे बाई क्या है कबसे आवाज दे रहा हूं तुम्हे सुनाई नहीं दे रहा है अरे भाई कबसे आवाज दे रहा हूं तुम्हे सुनाई नहीं दे रहा है आज कल की पत्रियों को हो क्या गया खाना पकाती है मीजिक कपड़ा धोती है मीजिक अभी घर के सभाई भी करी हो भी मीजिक है ला हाँ आब बैठिये न मैं भी चाय लेकर आती हूं अरे रे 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 एक मिनिट एक मिनिट जी क्या ना कपड़े उतारे ना घड़ी उतारी ना वह क्या हुआ आज काम करते वक्त कमर में थोड़ी मोच आ गई इसलिए तो फिर बेटो बेटो मैं तुम्हारी कमर में मलहम ल करने की आइटेम तक नहीं दी जी जी भूल गई करो एक मीट एक मीट आज तो स्पीट कमाल है क्या करूं आज बालम पर ज्यादा प्यार आ रहा है अच्छा फिर तो हो जाए कमांडो पिजय आप अड़ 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 गरम पानी तैर करो मुझे नहाना है हाँ जी अभी लए सुनो मास्टर को चौकी नंबर 17 में शिफ्ट करना है पुरी खबरदारी के साथ चारों तरफ सक्त पहरा लगा दो ओबर कोई मैसेज आज मास्टर को सद्रा नंबर की चौकी में शिफ्ट किया जा रहा है कब तक मुझे चौकी से दूसरी चौकी शिफ्ट करते रहोगे आखर कब यह जब तक तक तुमारे ग्रुप को मांडर विजय ग्रफतार नहीं कर लेता अब तक तक तेरे जैसे देश लोईं को ख़त नहीं कर देते तब तक चाहिए पर अब कर दो कर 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 दो कर दो अब तुम्हारी वफादार और बादर उसे बहुत खुश हुए वाकि तुम जाबाज हो गुरू मास्टर जाबाज हम नहीं बलके यह है तुम हाँ लेकिन तुमने तो हमारा काम करने से इंकार कर दिया था हाँ मैंने आपके साथ काम करने से इंकार किया वजय शालू और आज मैं आपके साथ हूँ वजय शालू का भाई कमांडो वजय उसने मुझे थितकारा है मेरा प्यार मुझे चीना है मैं उसकी जिन्दगी चीना चाता हूँ उसे बर्बाद और तबा देखना चाता हूँ बहुत आगे जाओगे जिन्दगी में बहुत आगे जाओगे क्योंकि नफरत की च्वाला च्वाला मुझे से भी ज्यादा भेंकर होती है देखना एक दिन कमांडो विजय कीड़े मकोड़े की तरह हमारे जूतों पर रिंगता हूँ नजर आएगा जेल में गुजरेवे हर पल का हिसाब जो उसे देना है हर पल का हिसाब लेले मास्टर आपको जब मेरी ज़रूरत पड़े तो मैं गांदी आश्रमे मिलूंगा गुडबाई वेलकम मास्टर तुम लोग जा आज़ादी मुबारखो मास्टर वाग कालिडो बिलाल रुमाल मुझे जेल से चुड़वाने के लिए सही आदमी को चुना था तुमने जो कमांडो विजय से नफरत करता है और उसके नफरत में हमारी खाम्याबी है कामीनी कामीनी यह कामीनी हमारा मिशन काम्याब हो गया अके कमांडो विजय आप जुट्चाप हमारे साथ चलो चलो विजय आप जो लुए इसदरिका करने कीचाप ग घसी वार 11 है कीचाप अचलो सवरे थो कीचतो कीचाप है अब तुमने ज़रा भी हरकत किरी तो मैं तेरी बीवी को शूट कर दूँगा जो सिक्रेट्स तुने हेड़क्वाटर्स के कॉंपिटर में फीड किये हैं तो हमें देगा या नहीं मरें देश से alan किया तुम्हे मैं पत्नीं से ऑने वाले बिचे से प्यार के अब उन तमाम बच्छों scope रहें जो इस देश की जन्मे से छिनन विश्वासा कि हम जैसे तो तुम्हारा देश इतना महन हो गया अरे तू क्या समझेगा इस देश की महनता को तू वफादरी को क्या जानेगा तू तो विदेशियों के जूते चादने वाला उनके सामने तूम हिलाने वाला कुट्था है कॉम्पिटर से सिक्रेट्स निकाल के दिखाया नहीं रुक जाओ मास्टर तुमने ट्राइए किया अब हम ट्राइए करेंगा क्योंकि इसके बू का जो थाला है ना उसके कौन लेकर चापी भी वारे पास है काली चम्री का सुवर कान खुल का सुले तुझे मेरी लाश मिल सकती है लेकिन वो सिक्रेट नहीं कभी नहीं मास्टर अब इसका मूग का ताला का चावी खोले के वास्ते हम अभी मंगवाते हैं आप खोल लोग चावी लेकरा अभी लाइए बास्ते हैं ले खल्यां आर वो लिए अ डॉक्टर आप येस कमांडो विज़र ये एक इतफाक है कि आपकी मां का इलाज भी मैंने किया था और आज आपका भी लेकिन मुझे अफसोस है कि आपको होश मिलाने के लिए मुझे कई महीने लग गए के महीने अलो कमांडो विज़र आइम मेजर बेदी प्रॉम दिल्ली और मैं कैप्टेन खन्ना फूल्पू सेक्टर नई जिन्दगी मुबारक हो थैंक्यू सब्सक्राइब कि जहां मास्टर ने आपको कैद किया था वहां पर हमारे जवानों ने हमला करके आपको चुड़ा ल मास्टर पिछले कई में नुसे कंप्यूटर के मालूम कर के उन तमाम कंप्यूटर के से सिक्रेट नहीं निकाले मैं मैं जाओंगा, मैं जाओंगा मैं ले आओंगा वो तमाम सिक्रिट्स अपने देश की ताकत का कोई भी राज तुष्मन के हाथ नहीं लगने दूंगा मैं, नहीं लगने दूंगा नहीं विजे, नहीं, हम बहुत मुश्किलों से उनके चंगूल से निकले हैं मैं तुम्हें फिर से मौत की मुह में जाने नहीं दूंगी तुम्हें मेरे संदूर की सौगन है अपने होने वाली आलाद की कसम है छोड़ दो ये नौकरी ये वर्दी नहीं मौईने मैं जिना छोड़ सकता हूँ मगर ये वर्दी नहीं मैं अपने आप से मूँ मोड सकता हूँ मगर अपने फर्ज से नहीं क्या तुम्हें अपनी पत्नी की जरह भी फिक्र नहीं अपने होने वाली उलाद की कोई परवा नहीं मैडम, कुछ लोग जीते हैं अपने परिवार के लिए और कमांडो विजय जीता है अपने देश के लिए वाग रामिने, तुम्हारी अदाओं का जवाब नहीं ये हमारे शत्रंच की आख्री चाल है मास्टर मास्टर, आपके प्लैन के मताविक मैंने कमांडो विजय को यकीन दिला दिया है कि वह वाकई पिछले कई महीनों से ब्योश था मैंने उसे ऐसा इंजेक्शन दे दिया है कि आने वाले 24 गंटों में उसके दिमाग पर ऐसा शुरूर चाया रहेगा कि उसके बाद आप जो चाहेंगे वो करेगा गर्ट, डक्टर को उसके पैसे दे दो पचास हजार लेकिन आपने तो पांच लाग रुपए देने का वादा किया था मास्टर जो काम मैंने पैसो के लालच में आकर किया है न वो कोई भी दुनिया का डॉक्टर नहीं करेगा लालच और लालच फित्रत हमें बिलकुल पसंद नहीं मास्टर मुझे माफ कर दो मास्टर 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 अगर मैं होस्पिटल में कई माइनों से बेहुश था तो मेरा यह जखम क्यों नहीं बना इसका मतलब यह साजी जए रुक जाओ भारे सरकार के सारे फौजी राज कंप्यूटर से निकाल कर और कंप्यूटर से कैंसल करके दुष्टमन देश से तुम क्रोड़ों रुप हासल करना चाहते थे मुझे फसा गया सर यह देखिए मैं आसकम यह देखिए यू अर अंडर अरेस्ट गद्दार मैं गद्दा नहीं हूं सर मुझे गिता करके बहुत बड़ी गलती कर रहें मैं देश दोई नहीं हूं मैं करता नहीं हूं हलो एंड्स अप मुझे तुम पर भी शक्था बल्लाज को राना मॉव सर्य आप क्या कर रहें मैं वो नहीं हूं जाप सोच रहें तब फिर कौन हो तॉम आइम फ्रम दी इंटेलिजेंस डिपार्टमेंट मैं दिल्ली से आया हूं और इंटिफिकेशन कार्ड अचानने में गलती हो गई सर मैं अपने सीनियर आफिसर को यहां की पूजीशन के बारे में इंफॉर्म करना चाहता हूं और वो ड्यूटी तो मेरी है न सर अब मैं जो कहता हूं वो करो तुम कमांडो विजे को लेकर हैटकॉाटर जाओ और वहां उसकोर्ट मार्शल करवाओ सर यह केस आपका है बहतर होगा कि आप ही विजे को ले जाएग अब मुझे तुम पर पूरा भरोसा हो गया है खुराना मेरी बात समझ रहे कि खुशिश करना मैं गजदान नहीं हूं मुझे फसाया गया है यह बहुत बड़ी साजिश है अगर मैं कहत हो गया तो सब कुछ बर्बाद हो जाएगा मेजर कपूर स्पीकिंग माश सर कॉंग्रेचुलेशन्स हम अपने मिशन में काम्याब हो गए हैं भारस सरकार की फौच के सारे राज मेरे पास हैं इस वक्त और कमांडो विजय उसका इंजाम मैंने कर दिया है उसकी काड़ी में टाइम बम लगा दिया है मैंने यही वो बम है ना मिस्टर मेजर जो तुमने मेरी चीप में लगाया था मुझे खत्म करने के लिए मिस्टर कपूर, मेरा शक्त तो उसी वक्त यकीन में बदल गया था जब तुमने मुझे मेरे सीनियर आफिसर को इन्फरम करने से मना किया थे गद्दार मैंनी हूँ मिस्टर मेजर, गद्दार तुम हो और तुम्हें मास्टर डीडी के अड्डे का पता बताना हुआ उनके लोग उन पहाड़ियों में कहां छिपे हैं वो जगा बतानी हूँ कोड मार्शल अब मेरा नहीं तुम्हारा होगा मिस्टर मेजर मुझे नहीं मुझे नहीं मुझे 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 सॉरी मुझे नहीं कामिनी कामिनी आपकी पतनी की हम शकल मुझे चड़वा बहन हूँ जीजा जी तरह से बैग मेरे हवाले कर दो नहीं तो विजे की खोपड़ी उडा दूगी नहीं लाओ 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 शालू ने मुझे ख़बर दे दे कि कुछ लोग रात को आकर भावी से मिलते हैं तो मामले की जड़ तक पहुंचने के लिए मैं उनकी गैंग में शामिल हुआ फिर पता चला कि आपकी जान खत्रे में है और भावी काली टोपी के कबजे में है तो उनका विश्वास जीतने के लिए मैंने मासर को जेल से छुड़ाया और भावी को भी बचा लिया आए मुएने इतना बड़ा ऐसान किया मुझ पर भाई भाई पर कभी ऐसान नहीं करता हाँ भाई है शालू ने मुझे सब कुछ बता दिया ठालू ने मुझे स वान विए घटा यह इतना बड़ा लुच एज़ा वह इतना बड़ा यह कि अधिए तरह से वह सिक्रेट्स मेजर के साथ हमारे हवाले कर दो तहीं तब उधर देखा भाश्चर्ण वह सिक्रेट्स के साथ मेजर को छोड़ रहा हूं तुम मेरी बहन को छोड़ दो चोड़ दो से इस बाम का रिमोट मेरे हाथ में मुझे चुक चाब मास्टा तक पहुचना है रास्ते में कोई होश्यारी की तेरी आवास हमेशा के लिए बंद कर दूंगा प्रश्यारी का प्रश्यारी का प्रश्यारी का यह बंद कर दूंगा चामाँ दूंखा है गश्यारी की तो कर दो दो हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ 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 हु खाओ कशम, बान कर सर पे कफन, हमें मिटाना है देश मिटाने वालों को, बचाना है देश को देश के निशानों को, दुश्मन का निशाना चाहे कश्मीर हो या सिन्ध, भारत मा का सिपाही हमेशा कर से कहेगा चाहे यह लपड़े वाज, आंदे वाज, अराम खोर, ताले कितने जापड़ा मारा थे कुछ कंट्रोल था, तेरे को तो लाइन आप कंट्रोल ले जाएगा मारना चाहिए, लेलो इसको स्थाच है